अभी हम मौजूद हैं शहीद स्मारक पर, जहां पर बीते इकसठ दिनों से राजीव गांधी युवा मित्र अपनी बहाली की मांग को लेकर सरकार से लगातार गुहार लगा रहे हैं। ये इनका प्रदर्शन लगातार शांतिपूर्वक चल रहा है और ये पिछले साठ दिनों से इन्होंने काफी संघर्ष किया है और अभी तक भी इनका संघर्ष जारी है। लगातार हम इन प्रदर्शनकारियों से बातचीत करने की कोशिश करेंगे। सर, साठ से ज्यादा दिन हो गए आपके प्रदर्शन को लेकर, सरकार की तरफ से आपको कोई आश्वासन मिला?
सरकार की तरफ से एक तरफ आप लोग ऐसा मानो आश्वासन हमें कल हमारे बीच में भाजपा के एमएलए, हमारे सिविल लाइन के एमएलए गोपाल जी शर्मा, वो जन्मदिन से एक दिन पहले, जन्मदिन के दिन हम लोग उनको गिफ्ट देने वाले थे, उन्होंने हमारे बीच में आकर रा, देर रात को वो आए, हमारा दुख दर्द जाने। हम ऐसा समझ रहे हैं कि हमें आश्वासन ही देने आए वो।
काफी लंबा धरना हो गया आपका, क्या अब तक का सबसे सबसे लंबा धरना होने जा रहा है ये?
2024 का सबसे लंबा धरना होने जा रहा है और जब तक न्याय नहीं मिलेगा जब तक ये धरना चलेगा, और ऐसे हम लोग वो हारने वाले नहीं है।
सर, कल आपने एक पोस्ट कार्ड अभियान चलाया था, उससे आप पीएम मोदी को क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, हमारा जो संघर्ष है वो ढाई महीने होने को आए हैं। उस संघर्ष को बल देते हुए हमको हमारी पूर्ण रोजगार पुनः बहाली की मांग को लगातार उठाते हुए शासन प्रशासन जनता सबसे न्याय मांगते हुए, जनता से भी, क्योंकि जिस जनता ने माननीय प्रधान मतलब मुख्यमंत्री bhajanlalsharma जी उस गरीब किसान के बेटे को जो सत्तारूढ़ किया है, तो उस जनता से भी हमारी तो यही गुहार है कि जिस सत्ता को आपने सत्तारूढ़ करवाया है उसके मुखिया को भी जो हमारी मांग है वो जनता पहुंचाए और हमें पुनः बहाली की जो हमारी मांग है उसको लगातार बनाए रखे और हमारा रोजगार पुनः बहाल हो। जो आपने अभी हमसे वो प्रश्न पूछा है, मतलब जो माननीय प्रधानमंत्री है उनको जो कार्ड भेजने का, देखिए हम पहले भी लगभग 1500-2000 कार्ड माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हमारी जो जायज मांग है उसको लेकर के भेज चुके हैं। उनसे अब हमको कोई जवाब नहीं मिला था, तो हम ये चाह रहे हैं कि जो माननीय प्रधानमंत्री अपने भाषणों में लगातार ये कहते हैं कि ये देश युवाओं का है, ये देश युवाओं के भविष्य को लेकर है, युवाओं को इतना रोजगार देंगे, वो करेंगे, तो जब युवाओं की चर्चा प्रधानमंत्री मोदी करते हैं तो हम ये कह रहे हैं कि जब हम युवा हैं 5000 जिनका रोजगार आपकी सरकार भजन लाल ने छीन लिया है, तो हम हमारी जो युवा हैं हम तो उनकी भी हमारी जो जायज मांग है वो सुने और उस पर विस्तृत रूप से चर्चा करके हमें पुनः रोजगार देने की कृपा करें। और कल हमें मतलब एक सुखद संदेश मिला सरकार की ओर से भी जो सिविल लाइंस के विधायक है गोपाल शर्मा जी, वो कल शाम मतलब रात को हमारे बीच पहुंचे थे। हमारे जो संघर्ष के साथी हैं उनसे राब्ता किया उन्होंने और एक अच्छा निर्णय उन्होंने हमें दिया है, विश्वास दिलाया है, भरोसा दिया है कि सरकार आपकी मांग को लेकर के विस्तृत रूप से चर्चा कर रही है और एक मजबूत और एक सशक्त निर्णय आपके मांग को लेकर होगा और आने वाले दिन आपके लिए अच्छे होंगे, आपकी पुनः बहाली होगी। तो हम तो यही कह रहे हैं कि जो भी आपने समीक्षा की है वो बिल्कुल निष्पक्ष पाई गई होगी और जो हमारा रोजगार है उसको पुनः देने की हमें कृपा करे और जो जनता का जो हम काम कर रहे थे, जनता के बीच जाकर के जो हम सरकार की योजनाओं को पहुंचा रहे थे, चाहे वो केंद्र की हो राज्य की हो, वो वापस उस लालायित जो सरकार की ओर जनता है उसको हम जाकर मिले, उनके सुख दुख का हिस्सा बने। तो यही गुहार है मेरी तो कि भजनलाल सरकार अब आप जल्दी से जल्दी आचार संहिता से पहले हमारा जो ज्वाइनिंग ऑर्डर है वो वापस निकाले, रोजगार पुनः बहाल कीजिए ताकि हम अच्छे से जनता के बीच जाकर के काम करें, जनता और सरकार के बीच एक सेतु का काम करें। धन्यवाद।
देखिए, तमाम राजीव गांधी युवा मित्र हैं जो पिछले इकसठ दिनों से सैकड़ों की संख्या में राजीव गांधी युवा मित्रों की बहाली की मांग को लेकर शहीद स्मारक पर इनका प्रदर्शन का दौर जारी है। इन्होंने काफ़ी अपनी बहाली को लेकर काफ़ी प्रयास किया है। सर, पिछले इकसठ दिनों से आपका अनवरत संघर्ष जारी है, क्या सरकार की तरफ से या किसी बड़े अधिकारी की तरफ से आपकी बहाली को लेकर अभी कोई ठोस कदम उठाया जा रहा है?
बिल्कुल, इन दिनों से हम डटे हुए हैं। सरकार की तरफ से कल जो हमारे तरफ एमएलए साहब पधारे थे, यह हमारी हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है और कल से हमारी ये जीत की शुरुआत हो गई और बिल हम बिल्कुल हम यहाँ से बहाल होके ही जाएंगे, क्योंकि ये हमारे संघर्ष में कोई कमी नहीं रही। जैसे आजादी की लड़ाई लड़ी थी, उसी तरह हमारे संघर्ष ने भी हमारे भाई बहनों ने यहाँ मिलकर लड़ाई लड़ी है, इसमें हमारी तरफ से कोई कमी नहीं रही थी। जैसे अपने देश को आजाद कराने में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी ने जो मिलकर वो लड़ाई लड़ी थी, वैसी की वैसी लड़ाई यह संघर्ष के लिए हमने इतने दिनों से लड़ी और ये हम बिल्कुल ये लड़ाई जीत के जाएंगे और हमें काफी उम्मीद है कि हम ये लड़ाई जीतेंगे।
कल सिविल लाइंस विधायक गोपाल शर्मा यहाँ पर आए थे, उन्होंने आपको क्या आश्वासन दिया?
बहुत अच्छा, मैं उस टाइम मौके पर उपस्थित नहीं था, लेकिन फिर भी हमारे कमेटी वाले को दिया था और बहुत अच्छा आश्वासन दिया था। उसी तरह हमारे को बहुत अच्छी उम्मीद हमारे को मिली है और बिल्कुल हम बहुत जल्दी बहाल होंगे। पहले हम भी कुछ हताश हो चुके थे, लेकिन कल जब bjp की तरफ से जो एमएलए साहब पधारे हैं, ये हमारे लिए अभी तक की बहुत बड़ी जीत है।
लगातार आपका इकसठ दिनों से प्रदर्शन चल रहा है। कल गोपाल शर्मा विधायक यहाँ पर आपके बीच में पहुंचे थे, क्या उन्होंने कोई सकारात्मक आश्वासन दिया?
जी बिल्कुल सकारात्मक जवाब दिया है, आश्वासन दिया है उन्होंने और कल से हमें खुशी भी हो रही महसूस कर रहे हैं हम लोग कि अब हम जल्दी बहाल कर दिया जाएगा। उनका हम एक मतलब नुमाइंदा समझ रहे हैं कि उन्होंने भेजा है इसीलिए, वरना इतने दिन तो कोई नहीं आया। और कल थोड़ी आस लगी है, खुशी की बात भी है और बहुत अच्छा मतलब हमारी संघर्ष की जीत हो रही है अभी बराबर हम जीत रहे हैं और कुछ दिनों में खुशखबरी आ जाएगी।
देखिए, तमाम राजीव गांधी युवा मित्र से जुड़े अभ्यर्थी हैं जिनका इकसठ दिनों से शहीद स्मारक पर प्रदर्शन चल रहा है। वो लगातार ही अपनी बहाली की मांग को सरकार के सामने रखते हुए नजर आ रहे हैं। मैं सुनील कुमावत, कैमरामैन सहयोगी रमाकांत शर्मा के साथ the nagari media.